महराना प्रताप की मुरितु के 55 साल बाद मेवाड के सिहासन को फिर से अभिमान करने का मोका मिला 1629 में जन में राज सिंग ने 23 वर्ष की आयू में बपा रावल के गुहिल वंज की कमान संबाली उस समय लगबक पूरा राजपुतान मुगलों के द्वज के नीचे था किन्तु राज सिंग के तेवर देखकर सल्तनत को उपनी सीमाय सिमटने का एहसास हो गया महराना राज सिंग ने मुगलों से हुई संदी की शर्त को दरकिनार करते हुए चितोड दुर्ग की मरमत का कारिय जो उनके पीता द्वारा शुरू किया गया था उसे वास्तवी गती प्रदान गी लेकिन शाह जहां द्वारा एक बड़ी फोज बेज कर की गई मरमत को फिर से दहा दिया गया शाह जहां जब बिमार पड़ा तो अवसर देखकर राज सिंग ने टीका दोड उत्सव के बहाने मेवाड के अंदर और आसपास के मुगल ठिकानों पर हमले करके उन्हें अपने अधीन कर लिया 1608 में किशनगड के महराजा रूप सिंग ओरंगजेप और दाराशिको की तक्त हेतु सजी रण भूमी में दाराशिको की तरप से शत्रीय दर्म हेतु बलिदान हो गए 1660 में ओरंगजेब ने महराजा रूप सिंग की खूपसूरत राजकुमारी चारूमती से विभा करने के लिए संदेश बिजवाया उस समय राजकुमार मान सिंग मात्र पांच वर्ष के थे और वहीं किशनगड एक छोटी रियासती वे ओरंगजेब की खिलाब जाने में असमर्थ थे राजकुमारी चारूमती की इच्छा के विरुद विभा का प्रस्ताव स्विकार कर लिया गया राजकुमारी चारूमती ने माहराना राज सिंग को पत्र लिखकर ओरंगजेब से बचाने और उनसे विभा करने की चाप प्रकट की क्योंकि उन्हें पता था कि वहीं एक वीर है जो ओरंगजेब के विरुद खड़े होने का साहसर रखते हैं औरंगजेब ने राजकुमारी के लिए डोला बिजवाया लेकिन माहराना ने सेनी को की टुगड़े बेज कर उसे बीच रास्ते से ही वापस बगा दिया और किशनगड बारात लेकर पहुँच गए राजकुमारी चारुमती से विवा किया और उने उदेपुर ले आए राजजिंग सिर्फ राजकुमारी को नहीं लाये थे वे औरंगजेब की नाग भी काट लाये थे शातिर औरंगजेब का दंब ओंदे मूँ जमीन में जादसा लेकिन वो भी बड़ी कारवाई करने की स्थिती में नहीं था क्योंकि अन्य राजबूत रियासतों का भी विद्रों में शामिल होने का डर था औरंगजेब की चड़का घूट पीकर रह गया 1619 में औरंगजेब ने जजियाकर को फिर से लगा दिया जो अकबर ने अपने साशनकाल में बंद कर दिया था यह गेर मुसलिमों पर इसलाम नमानने पर लगने वाला कर था औरंगजेब को राज सिंग ने पत्र लिखकर इसकर को नहीं लगाने के लिए कहा लेकिन जब औरंगजेब ने यह कर जारी रखा तो राज सिंग ने कहा कि जजिया मेवार से तो तुम्हें नहीं मिल सकेगा छत्रपती शिवाजी महराज ने भी औरंगजेब को लिखे पत्र में कहा कि अगर हिंदू ओपर जजिया लगाना चाहते हो तो पहले मेवार के राणा राज सिंग से जजिया कर लेकर दिखाए फिर दूसरे हिंदूओं से ले दुर्गादास राठोड जोतपुर के राजकुमार अजिन सिंग को औरंगजेब से बचाने के लिए बटक रहे थे औरंगजेब का अधिस था कि कोई उन्हें शरन नहीं देगा राणा राज सिंग ने न सिर्व उन्हें शरन दी बलकी एक जागीर भी उन्हें सोंप दी एक अनात बालक के अधिकारों की रक्षा से उपर उन्हें के लिए न कोई बाच्षा था न कोई संधी और नहीं कोई सल्तनत अब हिंदुस्तान के शाहंशा औरंगजेब के लिए राज सिंग बिलकुल असहनी हो गए 1680 में औरंगजेब सेना लेकर उधैपूर की ओर निकल पड़ा जब वह उधैपूर पहुचा तो रन्नीती के तहत राज सिंग महिलों को छोड़ पहाडों में आ गए जिससे गुरिला तकनीक से लड़ाई की जा सके औरंगजेब ने उधैपूर में अपने दार्मिक कारियों को प्राथमिक्ता देते हुए तरेशेट मंदिरों को तोड़ा और अजमेर लोट गया लेकिन शहजाद एकबर की अगोवाई में उसकी एकशक्ति शाली सेना चितोड में मोजूद रही मेवाड की सेना ने फिर छापा मार युद करके मुगलों की सेना को तहस नहस कर दिया और उनके कई हाती और गोड़े लूट लिये मेवाड की सेना पहाडों से आती और मुगलों को रोंद के चली जाती राना राज सिंग के पूत्र बीम सिंग ने पिता के आदेश पर ओरंगजेब के मंदिरों को तोड़ने के बदले के रूप में गुजरात में बहुत बैंकर गदर मचाया बीम सिंग ने गुजरात में 200 मस्जीदे तोड़ कर ओरंगजेब के कर्ज का बरपूर ब्याद देके चुका दिया उसके बाद मुगल सहजाद अकबर को बागी बना कर अजमेर में ओरंगजेब पर आकमन करने की पूरी तैयारियां कर ली लेकिन ओरंगजेब ने धूर्थता पूरवग महराना को जहर दिलवा दिया इस कारण 22 अक्टूबर 1680 को मेवारी शेर ने इस जगत से विदा ली